नमस्कार मित्रों एवं मेरे प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 3.5 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ले रहे हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, Which of the following pair of linear equations has unique solution. नीचे दी गई इक्वेशन जो है वो यूनिक सॉल्यूशन है क्या, नो सॉल्यूशन है या इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन है। इन तीनों में से किस प्रकार का सॉल्यूशन है यह, तो ये हमको पता करना है। तो हमने पढ़ चुके हैं इनके रेशो जो निकालने के बाद जनरल फॉर्म से कंपेयर करके अगर इनके रेशो के अकॉर्डिंग इससे हम पता कर सकते हैं कि कैसा solution. In case there is a unique solution, अगर यूनिक सॉल्यूशन है तो find it by using cross multiplication. Unique solution है तो हल करना है, अदरवाइज आपको छोड़ देना है सवाल। तो फर्स्ट वाला सवाल देखते हैं। तो क्या कह रहा है, कंपेयर, ये क्वेश्चन दिया है तो कंपेयर विद जनरल सॉल्यूशन, तो इसका कंपेयर कर रहे हैं हम लोग। तो जनरल सॉल्यूशन से हम क्या निकालते हैं, A one by A two ratio. तो ए वन है वन और ए टू है थ्री, वन बाय थ्री। फिर आप निकालिए B one by B two, B one by B two है minus three upon minus nine, तो ये कैंसिल हो गया माइनस माइनस, और ये वन बाय थ्री, तो आपका आ गया आंसर। तो अगर ये दोनों बराबर आ जाते हैं तो C one by C two, तो दोनों इक्वल आ गया तो C one by C two निकालो आप। Then C one by C two जो रेशो है minus three by minus two, तो ये इनके इक्वल नहीं है। तो दिस इम्प्लाइज हमको यहाँ से क्या मिल गया बच्चों, this implies A one by A two is equal to है B one by B two के, लेकिन किसके इक्वल नहीं है, C one by C two. और ये कंडीशन क्या बताती है कि system of equation has, so therefore system of equations has no solution, और नो सॉल्यूशन है तो आपको हल नहीं करना, आपका ये सवाल यहीं कंप्लीट होता है। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 3.5 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट ले रहे हैं, है ना। क्वेश्चन क्या कह रहा है, three x minus five y equal to twenty और six x minus ten y equal to forty. इसको आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से हल करना है। तो मैंने पहले आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड बता चुका हूँ कि आपको सबसे पहले इसको जनरल फॉर्म में चेंज करना है, फिर आपको A one by A two not equal to B one by B two, यानी यूनिक सॉल्यूशन है या नहीं है पता करें। अगर यूनिक सॉल्यूशन है तो ही सवाल हल होगा, अदरवाइज हम क्या लिख देंगे कि मेनी सॉल्यूशन है या नो सॉल्यूशन है, तो उसमें आगे सॉल्व नहीं करना है। तो आपको यहाँ से ये पता करना ज़रूरी। बाकी सॉल्व करने की मेथड आपको बता चुका हूँ कैसे हल करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बच्चों। तो यहाँ से सबसे पहले कंपेयरिंग विद जनरल फॉर्म है, तो जनरल फॉर्म में क्या करते हैं, पहले A one by A two निकालो आप, है ना, A one by A two निकालेंगे, फिर B one by B two निकालेंगे, है ना। अगर ये दोनों नॉट इक्वल टू आ गए तो अगर सॉल्व करेंगे, अगर इक्वल आ गए तो फिर आपको C one by C two भी निकालना है। तो यहाँ देखते हैं A one by A two कितना है, थ्री बाई सिक्स मीन्स कितना आ गया वन बाई टू, ये रेशियो वन बाई टू आ गया। B one by B two minus five by minus ten, ये कैंसिल हो गया, सॉल्व किया फाइव से टेन कटा तो one by two. Similarly C one by C two है, तो C one by C two में जनरल फॉर्म में जब इसको इधर लाएंगे और इसको इधर लाएंगे तो minus twenty upon minus forty हो जाएगा बच्चों। ये ट्वेंटी भी इधर आ जाएंगे, फोर्टी भी इधर आ जाएंगे, तो माइनस के हो जाएंगे, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ट्वेंटी से फोर्टी तो वन बाई टू, यानी आपको तीनों रेशो इक्वल हो गया है ना जनरल फॉर्म से कंपेयर के। तो दिस इम्प्लाइज यहाँ पे क्या कह रहा है आपको ये कि A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, तीनों इक्वल आ गए। जब तीनों इक्वल आ जाते हैं तो क्या लिखते हैं, so therefore system of equations has कैसा है, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन, और इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन है इसलिए ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया, आगे सॉल्व नहीं करना है इसको। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 3.5 का फर्स्ट का फोर्थ पार्ट ले रहे हैं, है ना। आपको इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज़ करना है यहाँ पर और सॉल्व करना है। तो इक्वेशंस क्या दी हुई है, x minus three y minus seven equal to zero, three x minus three y minus fifteen equal to zero, है ना। तो ये आपको जनरल फॉर्म में चेंज करी हुई है, ठीक है ना। ज़ीरो उधर है, बाकी सारे इधर हैं, है ना, वेरिएबल और कांस्टेंट टर्म सारे। तो हम इसको सबसे पहले ये पता लगाएंगे कि ये यूनिक सॉल्यूशन है या नहीं। यूनिक सॉल्यूशन है तो सॉल्व करना है, अदरवाइज आप लिख देंगे नो सॉल्यूशन मेनी सॉल्यूशन और वहीं छोड़ देंगे। तो यूनिक सॉल्यूशन के लिए हम पता कर रहे हैं, सबसे पहले A one by A two ratio निकालेंगे, फिर B one by B two. अगर ये दोनों इक्वल आ जाते हैं तो फिर तीसरा निकालेंगे, नहीं तो इसको आगे सॉल्व करेंगे।
तो बच्चों ये आया वन बाई थ्री और इसको निकाला तो minus three upon minus three, तो ये आ गया, कैंसिल कर दिया तो वन बाई वन। क्या इक्वल है दोनों? तो यहाँ पर आपको क्लियर हो रहा है दोनों इक्वल नहीं है। तो इक्वल नहीं है तो क्या हो जाएगा, this implies A one by A two not equal to B one by B two. ये क्या बता रहा है कि ये system has a unique solution. तो ये यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन शो कर रहा है। तो इस केस में इसको आगे हल करते हैं। तो अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अप्लाई कर रहे हैं तो ये कंडीशन फुलफिल हो गई। तो स्टेप फर्स्ट में हम क्या करते हैं बच्चों कि वेरिएबल्स है उनकी वैल्यू निकालेंगे। तो x के लिए वैल्यू निकाल रहे हैं। तो डायग्राम में जैसा बताया था आपको, तो x के लिए निकाल रहे हैं। तो आपको पहले मैं बता चुका हूँ, इधर देखिए ये x के लिए ये इस प्रकार से इनके जो नंबर से यानी कोफिशिएंट है वो लिखेंगे हम, ठीक है। फिर उसको इस फॉर्म में लिख के सॉल्व करेंगे और ये जनरल फॉर्म आपका दिया हुआ है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो x के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो क्या लिखेंगे देखिए बच्चों, x के लिए आप नंबर लिखेंगे इनके, तो यहाँ पर x को हटा छुपा देंगे, मतलब हाइड कर दिया। तो ये नंबर ऐसे लिख दीजिए minus three minus three minus seven minus fifteen. तो यहाँ पर नोट किया बच्चों हमने, तो x के लिए लिखा minus three minus three minus seven minus fifteen. अब y में आ जाइए, y के लिए तो y को छुपा देते हैं। तो y को छुपा दिया तो x के आगे नंबर है one three minus seven minus fifteen, तो लिखेंगे one three minus seven minus fifteen. तो इधर आते हैं तो देखते हैं y के लिए ये माइनस सेवन माइनस फिफ्टीन आ चुका है, तो अब यहाँ लिखेंगे वन थ्री, वन थ्री बचा इधर, ये minus seven minus fifteen already आ चुका है, तो सिर्फ आप वन थ्री लिखेंगे। अब कांस्टेंट टर्म के लिए देखिए ये one three minus three minus three, तो इधर आते हैं तो अब माई कांस्टेंट टर्म इन दो दो के बीच में ये रहेगा, मतलब यानी एक्स के लिए ये दोनों रहेंगे, वाई के लिए भी ये दोनों रहेंगे और वन के लिए भी ये दोनों। तो यहाँ से क्या हो रहा है, कांस्टेंट टर्म को जब देख रहे थे तो क्या आएगा बच्चों, one three minus three minus three, तो वन थ्री ऑलरेडी आ चुका है, तो माइनस थ्री माइनस थ्री ये आ गया आपका। अब आपको वही पैटर्न यूज़ करना है। क्या करेंगे, दिस इम्प्लाइज एक्स लिखना है, यहाँ पर आप इक्वल साइन लगाइए, फिर वाई लिखिए, फिर कांस्टेंट टर्म लिख दीजिए, ठीक है। और ऐसे ब्रैकेट पहले से लगा दीजिए तो आपको सवाल को हल करने में आसानी रहेगी और किसी प्रकार की मिस्टेक नहीं होगी आपसे। अब आपको मैंने रूल्स बताया था, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। तो ऊपर से नीचे माइनस थ्री और माइनस फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करिए, लिख दीजिए एक बार। अभी प्रैक्टिस हो जाएगी तो फिर आप डायरेक्ट कर लेंगे। Minus three minus seven, minus three minus seven, है ना, माइनस। फिर अब वाई के लिए, वाई के लिए ये दोनों लेंगे तो ऊपर से नीचे, ये ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई में ऊपर से नीचे आना, फिर नीचे से ऊपर जाना। तो ये माइनस सेवन इंटू थ्री, फिर माइनस फिफ्टीन इंटू वन, ठीक है। फिर इधर आ जाते हैं बच्चों, कांस्टेंट वन के लिए ऊपर से नीचे ये और नीचे से ऊपर, यानी one into minus three, three into minus three, ठीक है बच्चों। तो ये वैल्यू हमने यहाँ लिखी। अब इसको सॉल्व कर अब सवाल हो गया आपका बहुत आसान। तो क्या हो जाएगा, दिस इम्प्लाइज एक्स बाय ये माइनस माइनस प्लस हो गया और ये फोर्टी फाइव आ गया, और ये माइनस का माइनस मल्टीप्लाई प्लस हुआ और ये ट्वेंटी वन, फिर वाई ये माइनस के ट्वेंटी वन और ये प्लस का फिफ्टीन। फिर इधर आ जाते हैं बच्चों माइनस थ्री और ये माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का नाइन आ जाएगा। फिर और सॉल्व किए तो एक्स बाय यहाँ कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर बच जाएगा, फोर्टी फाइव में ट्वेंटी वन गए, और यहाँ माइनस की बड़ी संख्या तो माइनस की संख्या बचेगी कितनी, सिक्स, और यहाँ वन बाय कितना, सिक्स। अब आपको इसको दो पार्ट कर लीजिए, यहाँ लिख दीजिए केस फर्स्ट, फर्स्ट केस में ये तीनों आपस में इक्वल है तो कोई भी दो भी बराबर ले सकते हैं हम, तो हमने ये और ये ले लिया ताकि आंसर हमारे आसानी से आ जाए। तो किस किस को बराबर लिया, x by twenty four is equal to one by six को, ट्वेंटी फोर को क्रॉस मल्टीप्लाई करके उधर भेज दिया तो ट्वेंटी फोर बाय सिक्स, तो एक्स इजकल टू फोर, ये आपका एक आंसर हो गया है ना। This is the required answer. Case सेकेंड सेकेंड केस में y और कांस्टेंट टर्म को लेंगे तो y by minus six is equal to one by six, six को उधर ट्रांसफ़र कर दिया, माइनस सिक्स अपान सिक्स, तो y is equal to minus one है ना। So x is equal to four और y is equal to minus one is the required answer.